अब आखों के लिए आई ग्रीट और आखों के लिए कुछ प्रसीजर से अक्षे तरपन प्राठक जलनेती सुतरनेती तरपला से आईवास अप्रशर घास पर नंगा चलना कितने हो पाय है उसमें आईड्रोग भी देते हैं दृष्टी सोम में जनवरी मेंने के अन्त तक अभी आई ग्रीट ड्रॉप भी मिल जाएगी ये ग्रीट जैसे वटी और ग्रीट ड्रॉप दे करके हमने लोगों के कान अब एलोपे थे में इसका कोई समाधान ही नहीं और कान और यहां दान के साथ से लेकर कि यहां तक दर चलता है ट्राइजिम की बीमारे टैनी सेल्ब हो जाए फ्रोजन सोल्ड हो जाए नीपेन हो जाए कमर में दर्द वात कंटकें टकने के नीचे दर्द हो जाए यह तो हम एक मिनट में सिंगी में दूर कर देते बाकी अंदर से बोड़ी को हिल करने के लिए पीडा नियल गोल्ड और्थोग्रेट न्यूटिला और्थोगेर पर यह सारी चीज़े देते रहते हैं कर ऐसी स्कीन के लिए तो गोधन अर्क को मैंने दस्यूं बीमारियें के लिए परमोशद का है गोधन अर्क नीम के साथ खाने से स्किन दीजिए फिर डर्मा ग्रीट फिर काया कल्प आरोग्य वटी सोरो ग्रीट और मिलिनो ग्रीट वटी भी लेग अलग अलग रोगों के हिसाब से तो चर्मरोग चर्मरोगों में परमोशद है गोधन अब कौन समझे इसकी महिमा यह परमोशद ही है इश्वरिये विदान से गोव माता का दुग्द उसका दूद दही घी वो तो थोड़ा भी मिले वह अभी अमृत रूप है लेकिन गो माता का मुत्र जो छोटी बच्ची से लेकर कि बचणी का मुत्र सबसे अच्छा माना जाता और मरते दम तक गो माता हमें मुत्र देती है अब बताओ मैं इस बात को कहूं गो मुत्र ये परम ओशद है लेकिन इसमें इसमें लोग संप्रदाय बीच मेरे आते कहां संप्रदाय आ गया जब इसलाम पैदा हुआ धरती पर मनश्य से भी पहले धरती पर गो माता पैदा हुई है अब उसमें भी संप्रदाय तर जोड़ देते मूर्ख कहीं अनुलों मिलों करने गाय का मांस खाने के लिए गाय नहीं है गाय का तो देखने मात्र से हमारे जीवन में दिविता आती है दर्शन करने के लिए पूजा करने के लिए गोमुत्र का पान करने के लिए गोदुग्द का पान करने के लिए उससे आधारित खेती के लिए गोमात इस लिश्क धर्ती पर कोई लाज्री वो सी सीथी को जागा गोमत्र मोटापा के लिए मेदोहर बटी चलो सब अनुलों मिलों करना है ना लंबा कपाल बहाती और अनुलों मिलों ये लंबा करो देखो गोधनर के साथ लिवोगे पुराने बुखार में गिलोई घनवटी गिलोई घनवटी एडवांस जोर्नासक के साथ जिनको कोलेस्टोल है लोकी घनवटी लिपडोम के साथ ले लेने या अरजुन घनवटी अभी उपलब्द कराने सुरू कर दिया उसके साथ लेने गोधन अर्ग जिनको इनफाट्रिलीटी है उनके लिए परम उशद है जिनको पेट की विमारी है ना कौश्टी पीसल है उसके कोलाइटीस वाले मत लेला है कोलाइटीस वालों के लिए तो कोलोग्रिट कोटेज घनवटी वो बिलवादी गंगाधर शंक भरदक मुक्ता शुक्ति चोन या फिर कोलोग्रिट कोटज घनवटी और चित्रकादी वटी गुर्जारिष्टी सब चीज़ है अब कोंस्टिपेशन बहुत लंबा है तो गोधन अर्क अभियारिष्ट और शुद्धी चोन तो परम ओशद है अब जिनका पेट दुनिया में किसी चीज़ से साफ नहीं हो तो बहुत परिशान लेते हैं लोग तो पर्मानेंट इलास तो गोधन अर्क और आमला एले विर शुद्धी चोन खा लिया ना तो मैं कहता हूं एक चमच्चो हाथी को भी दे दो तो छेरता फिरेगा अर्लोग कहते हैं जी भाथेली भर-भर की चोन खाते हैं और उसमें भी सनाय पत्ती नमाक सब खाखा करके कॉलाइटीस कैंसर किड्नी खराब कर लेते हैं क्यों आए सत शुद्धी चोन परमोशद ही है सुद्धी चोन कभी-कभी खा लिया तिरफला चोन हरित की चोन उदर कल्प चोन अब यारे सहाय जरुसे तो ऐसे घुलकंद फिर कभी-कभी आए से तीज गर्म दूद में वो ले लो इस सब गोल दही में लो तो कोलाइटीस ठीक होता है औ दूद में लो तो कभज ठीक होता है ऐसा ही सब गोल तो चलो मैं बोल रहा था कितनी बड़ी बीमारी है अब थाराड के लमने था एरोग्रीट बीपी के लिए मुक्तावटी और बीपी ग्रीट और लोकी का जूस खीरा कर रहा ले टमाटर आउला एले वेरा गिलोई के प्रोटीन पुरा उसका स्ट्रेक्चर हिल गया है तो इम्मिनोग्रीट गोल्ड ऐसी सब रोगों के लिए इनफर्टिलिटी के लिए संतती सुधा कल भी वह जी सब डोक्रों ने मना कर दिया था बच्चे नहीं होगे अभी मैं बोलने वाल हूँ उन सब के बारे में के लिए थोड़े दिनों में फिर वो उससे पूरी तरह से बाहर निखल जाते हैं वो भी एक कुंठा है और वो भी दो चीजें उसमें कुंठा भी है और गलत अभ्यास भी है योगा ब्यास करो मूल बद्न रगाओ सीर्शासन करो योवनामरित लो और जो बच्पन की गल्त यहां जेनों ने कर रखें जवानी में योवन योवनामरित गोल्ड योवन गोल्ड और योवनामरित फिर फिर योवन चोग संतती सुधा दोनों के लिए बरागा नारी कांती सिरफ दश्मूर फलग लेडीज के लिए कपाल बाते करना ही पड़ेगा तो सारी ओशधिया त कफ के लिए अज सुबही मनें बताया यह ब्रॉन कॉम दिन भर चूश लो दो दो गोली करके आप आर दस गोली चूश सकते हो पूरा तंत्र आपका विदिन टू थी डेज एकदम परफेक्ट हो जाता है यह गया कहा है तो खैर इस सारी चीज़ें आपको बताते है अप्रत सारी वटी सारी गोल्ड करिये बरॉन कॉम करक्युमिन गोल्ड इतनी अच्छी चीज़ें बना रखें अब इम्मिनिटी के लिए चलो पर इम्मिनिटी के लिए दो मिनट बात करके फिर मापको आज के कुछ लाइव एक्जामपलस बताऊंगा पूरे शरीर की इम्मिनिटी के लिए इम्मिनोग्रिट इम्मिनोग्रिट गोल्ड गिलोई घनवटी गिलोई घनवटी एडवांस शिलाजीत अश्रशिला और चंप्रास यह पूरे शरीर की इम्मिनिटी के लिए लिवर की इम्मिनिटी के लिए लिवोग्रिट किड्नी की इम्मुनिटी के लिए रिनोगृट , कॉलायटिस जिनको बहुत भेंकर है, कॉलोगृट। और जिनका पाचंतंत्र गडबड है ना तो काढ़ा तो पीनेल शर्वकल्पका नहीं तो लिवोगृटी खाले, पाचंतंत्र की इम्मुनिटी अलग होती है। लंग के उम्यूटी के लिए तो स्वासारी वटी स्वासारी गोल्ड या प्रों को मिसे बेहतर कुछ भी अप्रति में हिए हाठ की उम्यूटी के लिए हिरद्यामरी अध्योग निधा हाट हम रखा तो मेरे हैं अमरे और अइसे पटा पट मर रहे हैं लोग के आखों की कुछ ताकतवर को कमजोरी ही भीमारी है बोलो क्या है कमजोरी ही और योग सिसारी कमजोरी और लाचारी इतनी सी बात और जो गंदगी अंदर उसको शुद्ध कर देते ह। आप शुद्धी करना ससकती करना आखँ की मिनिटिट की ये मस्तिस की मेदाव्टी मेमोरी गम्री नियॉरो ग्रेट नर्वस सिस्टम दोनु साथ एक साथ को लैप्स ओगाए दो चोटी चोटी बात है पूरी बोड़ी की इम्मेटी के लिए विटामिन डी, वीटेल, कैलसियम आदी, ये कमी हो जाती है तो, ये सारा, ये नुटिला, विटामिन डी, वीटेल, कैलसियम, आरेन, ओमेगा, ये सारी छोटी छोटी बात है, बच्चों की इम्मेटी के लिए, मैंने कर बोला था, नु हालेक्स, कॉम्पलाइंग, फिर प्रोटिन एक्स, लेडिज बहुत खाती, जैंट्स भी आजखल पते हैं, सब पावर बीटा, ब्राम्मी से लेके, संक्पुस्पी से लेकर के, बच्चों के शरीर और मस्तिस्क के विकास के लिए, ये दो पूरा पावर बीटा है न, ये आम तरह के बच्चों के प्रोडेक्स के नाम पर माताएं बहने अपने घरों में न जाने क्या-क्या कूडा कच्रा लेकर के आती हैं, उसकी कोई जरूरत नहीं है, ये इतने जबरदस्ट प्रोडेक्स हैं, आप लोग इस्तिमाल करों, लेकर, ताकत की नाम की, टोनिक के ना पर ये इतने खतरनाक हैं, ये ताकत की दवा, ये पोशन के लिए बच्चों का शारीरिक पोशन होगा, बच्चों का पूरा डबलामेंट होगा, एनर्जी के नाम पर, ताकत के नाम पर, पोशन के नाम पर, हेल्थ ड्रिंक के नाम पर, बहुत बखेडा है,